हेलो दोस्तों, आज आपको बताऊंगा कैसे आप जॉब वर्क की रिटर्न ITC 04 को फाइल करेंगे। जो आपने माल या गुड्स भेजा है जॉब वर्क करने के लिए और उसके बाद जॉब वर्क के बाद होने के बाद जो आपके पास माल वापस आया तो उसकी रिटर्न कैसे फाइल करेंगे। हाँ जी दोस्तों, जीएसटी के अंदर इस तरह के माल जो आप जॉब वर्क कराते हैं और जो माल वापस आता है आपके पास जॉब वर्क जीएसटी के अंदर उसकी रिटर्न जाती है ITC 04 के अंदर। तो चलिए आज आपको लाइव बताने वाला हूँ कैसे जॉब वर्क की रिटर्न को फाइल करेंगे। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। और दोस्तों चल रहा है यहाँ पे लॉकडाउन सेल्स ऑफर, जहां पे आपको सभी पेन ड्राइव कोर्सेस और Online Courses पे पैंसठ परसेंट तक का डिस्काउंट मिल जाता है दोस्तों। हाँ जी दोस्तों, पचास परसेंट का डिस्काउंट कोर्स पे है और पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट आपको एक्स्ट्रा मिलता है। बस आपको ये कूपन कोड यूज़ करना है और ये ऑफर वैलिड है इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस तक ये ऑफर वैलिड है। तो दोस्तों आप इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने घर के सेफ एनवायरनमेंट में आप पेन ड्राइव या ऑनलाइन के थ्रू स्टडी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पर कॉल कीजिए या फिर इस Website पे विजिट कीजिए। Website का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। सो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप यहाँ पे जो आप माल भेजते हैं जॉब वर्क करने के लिए और उसके बाद जो माल वापस आया उसको कैसे आप यहाँ पे रिटर्न फाइल करेंगे जीएसटी के अंदर, ITC 04 के अंदर उसकी रिटर्न जाती है। और मैं यहाँ से जनवरी से मार्च के फोर्थ क्वार्टर के बारे में बताने वाला हूँ फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस का। तो क्या करना होता है, सबसे पहले आपको सर्विस में जाना होता है, यहाँ से रिटर्न में जाना होता है, यहाँ से आईटीसी फॉर्म पे जाना होता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये आ गया ITC form, GST ITC form, ITC 04, detail of goods या capital good sent for job work and receive back. जो आपने माल भेजा जॉब वर्क करने के लिए, गुड्स या कैपिटल गुड्स, उसके बाद जो माल आपको रिसीव हुआ, जो भेजा और जो रिसीव हुआ, उसकी एक रिटर्न ITC 04 के अंदर जाती है। और इसकी ड्यू डेट क्या होती है, हर क्वार्टर के ख़त्म होने के बाद पच्चीस तारीख तक आपको ये फाइल करनी होती है। जैसे कि आज मैं फाइल कर रहा हूँ छब्बीस तारीख को, तो इस पर लेट फीस अभी थ्री बी के अंदर कैलकुलेट नहीं हो रही, लेकिन फ्यूचर में नहीं कह सकते कि फ्यूचर में इसके ऊपर लेट फीस कैलकुलेट नहीं होगी, क्योंकि इसकी ड्यू डेट है पच्चीस, हर क्वार्टर के ख़त्म होने के बाद पच्चीस तारीख तक ये रिटर्न जाती है जॉब वर्क की ITC 04। ठीक है, सिंपल है। अभी क्या करना है, देखो प्रिपेयर करने के दो मेथड है, आप ऑफलाइन और ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास चलान एक या दो है तो आप तो प्रिपेयर ऑनलाइन पे जाके कर लो, और आपके पास बल्क में चलान है, मतलब पचास चलान है, साठ चलान है, तो अब आपको प्रिपेयर ऑफलाइन पे जाके ऑफलाइन यूटिलिटी का यूज़ करके बनाना होगा। इसको कैसे बनाना होता है, ऑफलाइन टूल कहाँ से मिलेगा, देखो डाउनलोड पे आएंगे, डाउनलोड पे आने के बाद ऑफलाइन टूल पे आएंगे और यहाँ पे ITC 04 का ऑफलाइन टूल मिलता है जॉब वर्क की रिटर्न का। यहाँ से आप इस टूल को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने ये किया हुआ है दोस्तों ऑफलाइन टूल को डाउनलोड ITC04 को। इसके अंदर डाटा की बात करूँ तो बहुत सारा डाटा है। सबसे पहले होम पे आते हैं। होम पे सबसे पहले हम जो मैन्युफैक्चरर है, यानी जिसकी हम रिटर्न फाइल कर रहे हैं ITC04, जो जिसने जो वर्क के लिए माल आगे भेजा और फिर उसके पास जो वर्क होने के बाद माल वापस आया, ठीक है, उसकी रिटर्न फाइल कर रहे हैं। तो उसका GST नंबर, जैसे कि मैं इस फॉर्म का यहाँ पे जो वर्क की रिटर्न फाइल कर रहा हूँ तो उसका GST नंबर ले लिया, ठीक है। फिर एस डेवलपर है या नहीं है, या एस यूनिट है या नहीं है, नो पे क्लिक कर दिया। रिटर्न ईयर कौन सा हो गया, बीस इक्कीस का कर रहे हैं, जनवरी से मार्च के क्वार्टर का। अब आ जाएंगे टेबल फोर में। टेबल फोर में डिटेल किसकी देनी होती है, जो आपने गुड्स या कैपिटल गुड्स जो वर्क करने के लिए भेजा, ठीक है। जो गुड्स गुड्स के केस में तो नॉर्मल गुड्स हो गए, कैपिटल गुड्स के केस के अंदर अगर आपने किसी मशीनरी की जो वर्क करवाई है, मशीनरी को रिपेयर करवाया है या कुछ असेंबल करवाया है, अगर वो आपने भेजा है तो उसकी डिटेल, या नॉर्मल गुड्स भेजा है तो उसकी डिटेल आपको देनी होती है जो वर्क करने के लिए। फाइव ए की बात करें तो फाइव ए के अंदर जो डिटेल देनी होती है, जितना आपको माल रिसीव हो गया, जो आपने जो वर्क करने के लिए भेजा था जो वर्कर के पास से जितना माल आपको या कैपिटल गुड्स या गुड्स रिसीव हो गया उसकी डिटेल आपको देनी होती है, ठीक है। और जो भी लॉसेस है या वेस्टेज है उसकी डिटेल भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। ये देख सकते हैं लॉसेज एंड वेस्टेज की डिटेल आपको यहाँ देनी होती है फाइव ए के अंदर। ये फाइव ए वाली टेबल है। फाइव बी टेबल की बात करें तो फाइव बी टेबल में बोलता है, अब फाइव बी में क्या होता है, मान लो आपने किसी जॉब वर्कर के पास माल भेजा, अब उसने किसी और जॉब वर्कर के पास भेज दिया कुछ छोटे से पार्ट को असेंबल कराने के लिए, जो आपने जॉब वर्कर के पास भेजा और फिर उसने किसी दूसरे जॉब वर्कर के पास भेज दिया, तो जो ओरिजिनल माल आपने भेजा था वो आपको जो रिसीव हुआ है उसकी डिटेल देनी होती है। फाइव सी में अगर आपने जॉब वर्कर के पास से डायरेक्ट सप्लाई कर दी, मतलब आपने जॉब वर्किंग के लिए माल भेजा और वहीं से आप सीधा आपने कस्टमर या क्लाइंट को सेल कर दिया, तो उसकी डिटेल आपको यहाँ देनी होती है। यहाँ पे आपको बाकायदा इनवॉइस का नंबर देना होता है कि ओरिजिनल इनवॉइस नंबर क्या है आपका, ठीक है, इनवॉइस की डेट क्या है, ये सब चीज़ देना होता है। तो मेरे केस के अंदर मैंने जो वर्क करने के लिए भेजा और फिर माल रिसीव कर लिया, देख सकते हैं सेम क्वार्टर में माल भेजा, जितना माल भेजा है उतना माल रिसीव कर लिया है। तो टेबल फोर के अंदर मैंने माल यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैंने माल भेजा है जो वर्क होने के लिए, ये माल मैंने भेजा जो वर्क होने के लिए। डाटा बहुत सारा है इसके अंदर, देख सकते हैं लगभग सेवेंटी फाइव के आसपास चलान है और इतना ही मुझे रिसीव हो गया है। लेकिन कई बार क्या होता है, जो वर्कर के पास माल हम भेजते हैं पूरा और पूरा का पूरा रिसीव नहीं होता है, आधा रिसीव होता है। तो जितना आपको रिसीव हुआ है फाइव ए के अंदर उतनी की डिटेल देनी होगी। आपको ट्रैकिंग करना होगा, मतलब एक ट्रैकिंग रजिस्टर बनाना होगा जो वर्कर का कितना आपने एक पर्टिकुलर चलान के अगेंस्ट माल भेज दिया और कितना आपके पास बैलेंस है। फिर जब वो माल आ जाएगा तो फिर जब नेक्स्ट टाइम आप जो वर्क की रिटर्न को फाइल करेंगे तो यहाँ फाइव ए के अंदर उसकी डिटेल देंगे जो आपके पास बैलेंस अमाउंट रिसीव हुआ है। फाइव ए में रिसीव वाला अमाउंट और टेबल फोर के अंदर जो आपने जो वर्क करने के लिए भेजा।
ठीक है दोस्तों, कई बार बहुत सारे सब्सक्राइबर मेरे ऐसे भी हैं जो क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि सर जो इसमें चलान नंबर हम डालते हैं, क्या जॉब वर्कर ने जो इशू किया उसके चलान नंबर को डालना है या अपना? देखो, जो आपने माल भेजा फाइव टेबल फोर के अंदर, तो जो ओरिजिनल चलान है उसकी डिटेल देनी होगी जो आपने चलान के बेसिस पे भेजा। फाइव ए के अंदर क्या होता है, यहाँ पे दो ऑप्शन होता है कि अगर कोई जॉब वर्कर ने चलान के बेसिस पे इशू किया है तो या तो आप अपना चलान दे दो। देखो दो ऑप्शन है, बोलता है कि या तो आप अपने चलान की डिटेल दे दो जो आपका ओरिजिनल चलान है जिसके बेसिस पे आपको माल रिसीव हुआ है। अपने चलान की आपको ट्रैकिंग करनी पड़ेगी कि अगर आपने सौ माल भेजा है और बीस रिसीव हो गया है, बीस रिसीव हो गया यानी अस्सी की जो बैलेंस अमाउंट अस्सी बचा उसका आपको ट्रैकिंग रखना पड़ेगा। या फिर जो जो वर्कर ने चलान इशू किया उसका चलान नंबर आप यहाँ पे दे सकते हैं। अगर आप जॉब वर्कर का चलान नंबर देंगे फिर तो आपको ट्रैकिंग करने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि वो उसी हिसाब से आपको चलान भेजेगा। जैसे कि मान लो आपने सौ पीस भेजा और बीस पीस उसने करके भेज दिए आपको, तो बीस पीस का वो चलान नंबर जो जनरेट करेगा उस चलान को आप यहाँ पे डाल सकते हो। उस केस में आपकी ट्रैकिंग नहीं रहेगी, क्योंकि फिर वो उस केस में जो वर्कर ट्रैकिंग करेगा जो माल भेज रहा है, फिर नेक्स्ट टाइम पे जब अगले चलान से भेजेगा तो अस्सी का बैलेंस वो भेजेगा अगले चलान नंबर से। तो मेरे केस में मैंने ओरिजिनल चलान ही लिया है, जो मैंने चलान इशू किया उसी चलान के अगेंस्ट मैंने माल वापस ले लिया है, मैंने जॉब वर्कर का चलान नहीं लिया है, क्योंकि सेम माल गया सेम माल वापस आ गया। वर्क जो वर्क होने के बाद सेम क्वार्टर के अंदर जनवरी से मार्च के अंदर ही पूरा का पूरा माल वापस आ गया, कोई भी बैलेंस अमाउंट नहीं है। ठीक है दोस्तों, बाकी अगर आप इस शीट को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से कॉलम में क्या क्या डिटेल देनी होती है। जैसे सबसे पहले जीएसटी नंबर, फिर यहाँ पे स्टेट देना होता है, जो वर्क का टाइप एसईजेड यूनिट के अंदर है जो वर्कर या नहीं है, नॉन एसईजेड है, चलान नंबर, चलान की डेट, टाइप ऑफ गुड्स क्या है, इनपुट है, capital गुड्स है, इनमें से आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा। फिर आइटम का नाम, फिर उसका यूनिक क्वांटिटी कोड देना होगा, फिर उसकी क्वांटिटी देनी होगी, फिर उसकी टैक्सेबल वैल्यू देनी होगी, ठीक है, फिर टैक्स का रेट देना होगा। यहाँ पे टैक्स का रेट देना होगा, केवल टैक्स का अमाउंट नहीं चाहिए। फिर उसके बाद शीट को वैलिडेट कर लेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे वैलिडेट कर लेता हूँ, देख सकते हैं कोई भी एरर नहीं है। ऐसे ही फाइव ए के अंदर बात करूँ तो फाइव ए के अंदर क्या होता है, आप जॉब वर्कर का जीएसटी नंबर, स्टेट कौन सा है, ओरिजिनल चलान कौन सा इशू किया मैंने, ये इशू किया, उसकी डेट क्या है, नेचर ऑफ जॉब वर्क, मतलब क्या जॉब वर्क में क्या किया आपने, जैसे मैंने हार्ड एनोडाइज किया है, आप क्या किया आपने, पैकिंग किया, असेंबल किया, क्या किया, उसको उस तरह की आपको यहाँ पे डिटेल देनी होगी। डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स देना होगा, गुड्स का डिस्क्रिप्शन क्या है, नाम क्या है गुड्स का, फिर उसकी यूनिक क्वांटिटी कोड और कितनी क्वांटिटी है। यहाँ पे टैक्स वाला अमाउंट देना नहीं होगा, केवल क्वांटिटी देंगे तो क्वांटिटी से ऑटोमेटिकली ट्रैक कर लेगा वो। क्वांटिटी आपने दे दिया तीन सौ चालीस, फाइव फोर के अंदर आपको टैक्सेबल वैल्यू देना होता है। देख सकते हैं, दिखा देता हूँ मैं आपको, ये यहाँ पे देखो टैक्सेबल वैल्यू दे दिया आपने, लेकिन फाइव ए के अंदर वैल्यू नहीं आती है क्योंकि क्वांटिटी से ही ट्रैक कर लेता है कि अगर आपने तीन सौ चालीस पीस भेजा और तीन सौ चालीस पीस वापस आ गया तो ऑटोमेटिकली वो ट्रैक कर लेगा कि उतना माल वापस आ गया तो उतने का अमाउंट का वापस आ गया। ठीक है, इसमें वैल्यू नहीं देनी होती है फाइव ए के अंदर। फिर लॉसेस या वेस्टेज की जो डिटेल है वो देंगे। फिर यहाँ से वैलिडेट शीट पे क्लिक कर लेंगे। वैलिडेट शीट पे क्लिक कर लिया, अभी क्या करना होगा, देख सकते हैं कोई भी एरर नहीं है। सीधा होम पे आएंगे, और यहाँ से जनरेट कर लेंगे जेसन फाइल अपलोड करने के लिए। जेसन फाइल पे क्लिक किया, थोड़ा सा टाइम लेगा जनरेट होने में। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हो गई successfully JSON file generate. Okay पे क्लिक कर लेंगे, सेव करने के लिए बोलेगा कि आपको एक लोकेशन में, पर्टिकुलर एक लोकेशन में आपको सेव करना है। तो चलिए इसको मैं सेव कर लेता हूँ। सेव कर लिया दोस्तों। अब GST portal पे आ जाएंगे। GST portal पे आने के बाद देख सकते हैं ये है ITC 04 जॉब वर्क की रिटर्न। प्रिपेयर ऑफलाइन पे आएंगे। प्रिपेयर ऑफलाइन पे आने के बाद फाइनेंशियल ईयर लेंगे सबसे पहले। जैसे कि फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस ले लिया मैंने, जनवरी से मार्च की मैं यहाँ पे जॉब वर्क की रिटर्न को फाइल करने वाला हूँ। सर्च पे क्लिक किया। सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जेसन फाइल अपलोड करना है, ठीक है। सेलेक्ट कर लेंगे जेसन फाइल को और ये मैंने जेसन फाइल को कर लिया सेलेक्ट, ठीक है। रिफ़्रेश कर देंगे। रिफ़्रेश करने पे जो एरर है देख सकते हैं नॉट एप्लीकेबल आ गया, प्रोसेस हो चुका है। बैक टू रिटर्न पे आ जाएंगे। बैक टू रिटर्न पे आने के बाद यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक कर लेंगे, मतलब एक बार फिर से पीछे आ जाएंगे और ये मेन डैशबोर्ड पे आ गया ITC 04. अब प्रिपेयर ऑनलाइन पे आएंगे। प्रिपेयर ऑनलाइन पे आने के बाद फाइनेंशियल ईयर लेंगे। जैसे कि फाइनेंशियल ईयर मैं यहाँ से बीस इक्कीस ले रहा हूँ और यहाँ से रिटर्न पीरियड ले लेंगे, जनवरी से मार्च का रिटर्न पीरियड ले लिया। सर्च पे क्लिक कर दिया। सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं मेरे पास जितने चलान थी, चलान की आ चुका है और टोटल चलान की जो टैक्सेबल वैल्यू है वो यहाँ पे आ गया। एक बार टेबल फोर पे आ जाते हैं और यहाँ पे चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं ये है एक सौ सोलह पैंतालीस नौ सौ नवासी पॉइंट बयासी। यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ सोलह पैंतालीस नौ सौ नब्बे हो गया, पॉइंट बयासी को इसने नब्बे कर दिया, बिल्कुल ठीक है। टैक्सेबल वैल्यू मैच है। टैक्सेबल वैल्यू कहाँ से मैच करना होता है, यहाँ से। ये देख सकते हैं ये है टैक्सेबल वैल्यू। इसको टोटल कर लेते हैं, टोटल सम करके चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं एक एक सौ सोलह पैंतालीस नौ सौ नवासी पॉइंट बयासी, यानी एक सौ सोलह पैंतालीस नौ सौ नब्बे हो गया, पॉइंट बयासी को नब्बे कर दिया इसने। टोटल रिकॉर्ड थर्टी फाइव है, जो टोटल चलान है मेरे पास थर्टी फाइव है और थर्टी फाइव पूरा का पूरा वापस आ गया। यहाँ पे वैल्यू नहीं आती क्योंकि चलान से ही वो ट्रैक कर लेता है कि उसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, चलान की डिटेल आपको दिखेगी जो आपने चलान उस यूटिलिटी के अंदर भरा है। ये देख सकते हैं ये सब चलान की डिटेल आ गई। ये देख सकते हैं एक एक चलान की डिटेल आ गई, चलान का नंबर, उसका आ, किस पार्टी को इशू किया है, उसका जीएसटी नंबर, उसकी वैल्यू क्या है, उसकी क्वांटिटी क्या है, और ये पूरा का पूरा रिसीव बैक हो गया फाइव ए के अंदर। ये देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे मैनुअल नहीं भरना पड़ेगा, यूटिलिटी में फटाफट आप भर सकते हैं कम टाइम के अंदर। ये देख सकते हैं सभी चलान की डिटेल आ गई। अभी क्या करना है, अब सिंपल है, आपको सीधा फाइल रिटर्न पे जाना है। फाइल रिटर्न पे आएंगे। फाइल रिटर्न पे आने के बाद दोस्तों यहाँ से डिक्लेरेशन पे क्लिक कर लिया और ऑथराइज सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैं डीएससी का यूज़ करने वाला हूँ। फाइल विद डीएससी पे क्लिक कर लिया, प्रोसीड कर देते हैं।
और ये आ गया अपना डिजिटल सिग्नेचर, सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, ऑथराइज पर्सन को, और साइन पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ से साइन हो जाएगा। और ये लॉगिन कर दिया दोस्तों, ठीक है। और इस प्रकार से हमारी job work return successfully file हो गई, देख सकते हैं सक्सेसफुली फाइल हो गई। इसका हमें ए आर एन नंबर भी मिल गया, एक्नॉलेजमेंट रेफरेंस नंबर, ये देख सकते हैं। रिफ्रेश करेंगे, हमारी जो रिटर्न है जॉब वर्क रिटर्न हो गई फाइल, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पे जॉब वर्क रिटर्न फाइल करना है जीएसटी के अंदर। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।